व्हाट्सअप नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को मेरा नमस्कार। आप सब कैसे हैं? और आज की जो वीडियो है ये हमारी लेक्चर नंबर सिक्सटी है। अगर आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमारा एक बैच चल रहा था एलटी ग्रेड के लिए, जिसमें हम लोग लेक्चर नंबर 59 तक कवर कर चुके थे और हम लोगों ने xylem, phloem, protoxylem, stem root, endarch क्या कंडीशन होती है, एक्सार्च क्या कंडीशन होती, सीव ट्यूब, एलिमेंट या ट्रैकिड्स, जाइलम, वेसल, पेरिसाइकिल है, ये मतलब कंजक्टिव टिश्यू, ये सारी की सारी चीज़ें पढ़ी थी हम लोगों ने अपने उस बैच में जो एलटी ग्रेड के लिए बैच चल रहा था। तो अब हम उस बैच को कंटिन्यू करेंगे एक इस सीरीज़ के साथ कि इंटरव्यू में बच्चों ने जो हमको रिस्पॉन्स दिया कि सर ये क्वेश्चन पूछा गया था, सर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो पिछली बार अर्थात 2016 और 2021 में टीजीटी और पीजीटी अलग-अलग जो इंटरव्यू हुए हैं, बाद में टीजीटी में तो ख़त्म ही कर, मतलब हटा ही दिया गया है अब तो, लेकिन जो पीजीटी में पूछे गए क्वेश्चंस हैं उनकी एक सीरीज़ चलाएंगे। तो उसमें से ये पहली वीडियो है जो आपके लिए है, बाकी, अ, मतलब बैच के लिए होगी, इस बा, बाकी सब, अ, ओपन टू ऑल नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसी तरह से हम एक तरफ से सारे के सारे इंटरव्यू में पूछे जाने वाले प्रश्नों को कवर करते जाएंगे, ठीक है। बात समझिए ध्यान से। कभी कई बार ऐसा होता है कि हमारा रिटर्न बहुत अच्छा जाता है, हम पीजीटी की बात कर रहे हैं पर्टिकुलर, और मेंस जब होता है अर्थात इंटरव्यू जब होता है, हमसे कोई एक छोटा क्वेश्चन पूछ लिया गया, हमको आता था, ऐसा नहीं कि हमको नहीं आता था, हमको नहीं जानकारी थी, ऐसा नहीं है, हमको सब कुछ पता था, लेकिन हम उसको बता नहीं पाए। उसको ना बता पाने की वजह से हमको इंटरव्यू में पचास नंबर में से कम मार्क्स मिले और हम बाहर हो गए। तो ऐसी कंडीशन ना आने पाए, इसके लिए हमको क्या करना है, थोड़ा सा डीप स्टडी करनी। अच्छा एक बात, दूसरी बात, भैया बहुत परेशान हो जाते हैं जब बच्चे हमसे पूछते हैं कि सर अभी हमने किताब नहीं ली है, अब हमें एक किताब लेनी, कौन सी किताब लें? तो भैया अब आप तैयारी मत करो, क्योंकि तीन महीने के अंदर एग्ज़ाम हो जाएगा। अब आप धनुष बाण निकाल के पोंछना शुरू कर रहे हो, अब तक तो आपको ब्रह्मास्त्र चलाना आ जाना चाहिए था। तो अब आप तैयारी ना करो तो बेहतर होगा, क्योंकि अब आप अपना भी समय बर्बाद कर रहे हो और अपने घर परिवार वालों को एक आशा बंधा रहे हो कि शायद आपका इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई हो जाए या आप इसको क्वालिफाई कर लो। भैया कतई नहीं होगा। अब आप किताब खरीद रहे हो तो ये आपके लिए शर्म की बात है। क्यों? क्योंकि आप अड़तीस सीटें हैं और आप सोचते हो कि आप तीन महीने पढ़ के सेलेक्ट हो जाओगे, असंभव। चलो खैर, ज़्यादा समझाने का ज़माना रह नहीं गया है, सीधे सीधे अपनी बात करते हैं। चलो भैया, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जबकि बाइल जूस जो होता है उसमें कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं होते, तो हमारे शरीर के लिए, हमारे पाचन के लिए, हमारे भोजन को पचाने के लिए इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट क्यों होती है? बाइल जूस को हिंदी भाषा में कहते हैं पित्तरस। इसका निर्माण कौन करता है? यकृत, लीवर, जिगर। और ये स्टोर कहाँ पर होता है? ये हमारे गाल ब्लैडर अर्थात पित्ताशय में स्टोर होता है। छोटी सी ग्रीन कलर की एक ग्लैंड होती है।
क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा। आधे बच्चे तो इसी में परेशान रहते हैं कि सर आप हिंदी में पढ़ाते हैं कि इंग्लिश में? तो भैया हम हिंदी में पढ़ाते हैं, शुद्ध हिंदी में भी पढ़ा सकते हैं, शुद्ध इंग्लिश में भी पढ़ा सकते हैं, लेकिन हम बाईलिंगुअल रहते हैं ताकि दोनों बच्चों का काम चल सके, ठीक है। लेकिन हाँ, नोट्स आपको जो है वो ज़्यादातर इंग्लिश में ही प्रोवाइड कराएंगे। चलो, बाइल जूस कह रहा है कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं है, ठीक है। Bile juice contains no digestive enzyme, okay. It is very important for digestion, why? ऐसा क्यों है कि इंपॉर्टेंट है? तो भैया ये लीवर के द्वारा स्रावित किया जाता है और लीवर के द्वारा ही बनाया जाता है और गाल ब्लैडर के द्वारा संरक्षित या स्टोर किया जाता है या संचयित किया जाता है। ऐसा क्या पाया जाता है इसमें? इसमें पाए जाते हैं बाइल साल्ट। अच्छा, कौन कौन से? सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम ग्लाइकोकोलेट और सोडियम टोरोकोलेट। कृपया ध्यान सुने, ये क्या रखता है अपने पास? बाइल साल्ट। कौन कौन से? तीन, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम ग्लाइकोकोलेट और सोडियम टोरोकोलेट। अच्छा, तो इनके होने से क्या लाभ है हम बताते हैं आपको। ये किस प्रकार से काम करता है, इसकी क्या फंक्शनिंग है, इसकी क्या मैकेनिज्म है। ये साल्ट जो है ना, ये रिड्यूस कर देते हैं। क्या रिड्यूस कर देते हैं? सरफेस टेंशन रिड्यूस कर देते हैं। किसकी? जो वसा के बड़े कण हैं, जो लार्ज फैट ग्लोब्यूल्स हैं, जो लार्ज फैट ड्रॉपलेट्स हैं, जो वसा की बड़ी बड़ी बूंदें हैं, उनके चारों ओर चिपक कर ये सरफेस टेंशन कम कर देते हैं। और जब सरफेस टेंशन कम कर देते हैं तो इन्हीं के ऊपर एक और भाई साहब चिपक जाते हैं जिनका नाम है लाइपेज, वो काम करना शुरू कर देते हैं। तो ये काम हो जाता है ब्रेकिंग का, और क्या होता है, छोटे छोटे वसा के कणों में परिवर्तित कर दिया जाता है। वसा के बड़े कणों को, यानी कि फैट की बड़ी बड़ी मॉलिक्यूल्स को, ड्रॉपलेट्स को जब हम स्मॉल ड्रॉपलेट्स मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करते हैं, the process is known as emulsification. ठीक है, ये इमल्सिफिकेशन किसके द्वारा किया जाता है? बाइल के द्वारा। ये भैया बाइल पित्त कहलाता है। यही जब गड़बड़ हो जाता है तो हमें पित्त दोष हो जाता है। भैया पितृ दोष नहीं, वो तो अलग चीज़ है, वो तो आध्यात्मिक चीज़ है। यह है पित्त दोष। जब भी आपको पित्त दोष होगा आपकी बॉडी से स्मेल आएगी, आपके पसीना बहुत ज़्यादा आएगा, आपके ब्लड रिलेटेड डिजीजेज होंगी, आपकी चर्म रोग बढ़ते चले जाएंगे, आपके खून में एसिडिटी भयंकर होगी, आप बहुत परेशान रहेंगे और आपकी बॉडी में एक नॉर्मल व्यक्ति से थोड़ी सी एक या दो डिग्री का टेम्परेचर हमेशा के लिए हाइक रहेगा। ठीक है, चलो भैया, तो बाइल जूस और क्या करता है कुछ बता सकते हो? हाँ भैया, लाइपेज एंजाइम के एक्टिवेटर की तरह कार्य करता है भाई साहब। ये सारे के सारे क्वेश्चन इंटरव्यू में सीधे पूछे जाते हैं कि भैया लाइपेज सुना है आपने? हाँ भैया सुना है। तो लाइपेज को एक्टिवेट कौन करता है? अब भैया दुनिया भर का पढ़ के चले गए आप, दो दो चार चार घंटे की आपने अच्छी अच्छी कोचिंग की लाइव क्लास पढ़ी, लेकिन एक छोटा सा सेंटेंस आपको नहीं पता है कि bile juice is the lipase enzyme activator. तो वहाँ पर आप निरुत्तर हो गए, बेइज्जती हुई और आपको इंटरव्यू में नंबर नहीं मिले, आप बाहर हो गए। तो घंटों की लाइव क्लास नहीं पढ़नी, हमको वो पढ़ना है जो इंटरव्यू में या जो रिटन एग्जाम में पूछा जाना है, ठीक है। चलो खैर, तो bile juice is the activator of lipase enzyme. Lipase fat के हाइड्रोलिसिस में मदद करता है। अब यही पूछ लिया जाएगा किसमें मदद करता है, ऑक्सीडेशन में मदद करता है, रिडक्शन में मदद करता है, इलेक्ट्रोलिसिस में मदद करता है, हाइड्रोलिसिस में मदद करता है। बात समझे? तो यही पूछ लिया जाएगा तो ये बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। तो हम आपको बता रहे हैं, पानी की उपस्थिति में हाइड्रो और लिसिस माने तोड़ना। जब किसी चीज को तोड़ा जाता है तो शब्द लिसिस का प्रयोग किया जाता है। जैसे ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोजन के मॉलिक्यूल को तोड़ना, ग्लाइकोलिसिस, और ग्लूकोज का निर्माण करना। अब बात समझ में आई? तो लिसिस का मतलब बायोलॉजी में होता है ब्रेक करना, ब्रेक डाउन करना, तोड़ना। तो लाइपेज एंजाइम जो है वो फैट का लिसिस करता है, तोड़ता है। किसकी उपस्थिति में? पानी की उपस्थिति में। क्या करता है? हाइड्रोलिसिस। अच्छा, एक ये बात, एक और काम छोटा सा है कि जो बाइल जूस है वो फैट सॉल्युबल जो विटामिन होते हैं उनको एब्जॉर्ब करने में मदद कराता है। देखो भैया एक बात समझो, जैसे क्या होता है, जैसे वाटर सॉल्युबल बीसी हो गया, फैट सॉल्युबल ए डी ई के हो गया। तो फैट सॉल्युबल का मतलब समझते हो आप, चैनल होता है। आप, आपने देखा होगा ना, जब बड़े-बड़े अधिकारी घूस लेते हैं तो अपने थ्रू नहीं लेते हैं, वो अपने दलाल सेट कर लेते हैं, अपने बाबू सेट कर लेते हैं। तो बाबू आपसे बात करेगा, आपसे पैसे ले लेगा और अधिकारी तक पहुंचा देगा। बस वही कंडीशन है यहाँ पर है। अगर ये ध्यान दीजिएगा, अगर ये बाइल जूस नहीं होगा तो आप कितने भी ऊपर से विटामिन ले लो, कितने भी ईवियन के टैबलेट खा लो, क्या बोला हमने, A D E K, A fat soluble vitamin कौन कौन से होते हैं, ए डी ई के। तो कितने भी भैया ईवियन के टैबलेट खा लो, अगर आपके शरीर में बाइल जूस की मात्रा कम है तो वो ईवियन आपका डाइजेस्ट ही नहीं होगा, एज it is water की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा पेशाब के थ्रू। बात समझे कि नहीं? खैर इन सब चीज़ों से इतना मतलब नहीं, हमने आपको बेसिकली बता दिया। तो भैया ये एनिमल फिजियोलॉजी से जो छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछे गए इंटरव्यू में, उसका हम डिस्कशन करेंगे आपसे। ध्यान दीजिए, ये वीडियो हमने सबके लिए कर दी है, लेकिन इससे आगे की वीडियो सबके लिए नहीं होगी, ध्यान दीजिए। तो इसीलिए कोशिश ये करिए, जिससे भी पढ़िए, हम ये नहीं कहते हमसे पढ़िए, आप जिससे भी पढ़िए थोड़ा सा फैक्चुअल पढ़िए और वो पढ़िए जो वाकई आपके पेपर में आता है। अच्छा दूसरी बात, आप हमारे व्हाट्सएप से जुड़ सकते हैं, सारे के सारे जो फ्री वीडियोस हैं वो अच्छे से देख सकते हैं। इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमसे हमारे व्हाट्सएप नंबर से प्राप्त कर सकते हैं। हम अपने WhatsApp group का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, तो आप उसको ले सकते हो। और एक बात, अगर ये वीडियो आपको सही में अच्छी लगी तो भैया कम से कम कम से कम एक बार thank you तो बोल ही दिया करो। अगर अच्छी चीज़ आपको प्रोवाइड कराते हैं तो इतना तो आप कर ही सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। हम वो सब नहीं कहते कि सब्सक्राइब करो, ये करो, वो करो, भैया बिल्कुल सब्सक्राइब ना करो, अनसब्सक्राइब कर दो अगर किया हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वीडियो पर कमेंट ज़रूर किया करो, क्योंकि मेहनत लगती है जब आपके लिए कोई नई चीज़ ढूंढ के लाते हैं, ठीक है ना। और एक और बात, खास बात, जितने भी बच्चे आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, वो नहीं पढ़ पा रहे हैं, कहीं इधर उधर कोचिंग का कोर्स नहीं ले पा रहे हैं, हम उनकी मदद करने को तैयार हैं। हम बहुत सारी चीज़ें आपको फ्री में ही प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। तो इसीलिए एक बार आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, लेकिन फ़ोन मत कीजिएगा, हमारे व्हाट्सएप पे ही हमसे मैसेज कीजिएगा, ठीक है ना। Thank you so much, bye bye, love you all.